क्या नंदू हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तो
खर्चा इतना
सिगरेट कितने की है?
दस रुपए की।
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे ज़िंदगी। हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो महावरी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो ज़िंदगी खरीद सकता है तू, एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी, ये पीने में नहीं है, ये देने में है।
Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला अंग्रेज़ी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinon, Arts Duperron, Rolande Moreau, Irvin Kershner और मॉरिस बेनिचो।
निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Astrid Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Penguern, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claudie Ossard production UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग, नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmbereich Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफिस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है।
amélie Poulain का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है। उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सनकी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie Poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है।
फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Périgord, Roland Moreau, Irvine Kessler और मोरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा Guillaume Loret, Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Ossard production, UCG Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmwerk Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दस मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन-पोषण विलक्षण माता-पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सकनी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie Poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित दो हज़ार एक की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts Duperron, Roland Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Penguern, Roland Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claudie Ossard production, U C G, Victoire production, Tapioca films, France three cinema.
एमएमसी स्वतंत्र। सोफिया सोफोनिज़ पाँच। फिल्म स्टूडियो चुंग नहर फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित। UCG France distribution France. प्रोनिको फिल्मेयर सिच जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित है और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच में से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claude Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts Duperron, Rolande Moreau, Irvin Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Astrid Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Penguern, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Ossard production UCG Victoire production Tapioca films France three cinema MMC स्वतंत्र सोफिया सोफनिज पाँच फिल्म स्टू चुंग नहर फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France Pronico Filmbereich Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है।
amélie Poulain का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता-पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती है। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सनसनी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोना और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ना। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie Poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्टे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनसनी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव से जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है।
फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Périgord, Roland Moreau, Irvine Kessler और मोरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा Guillaume Loret, Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Pengouin, Roland Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claudie Ossard production UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फ़िल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmwerk Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन, डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता। जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दस मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेज़ी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain. Jean Pierre.
जेनेट द्वारा निर्देशित दो हज़ार एक की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Perron, Rolande Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Aussard production, UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टूडियो चुंग, नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France.
प्रोनिको फिल्मेयर सिच, जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रॉक्स डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा। यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी माँ अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinon, Arts du Perron, Roland Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा Guillaume Loret, Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau.
बेर्सोन। छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है। फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ क्लाउडी ओरसार्ड production, UCG Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच फिल्म स्टू चुंग नहर फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmere Sich Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफिस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है। उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं।
जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सनकी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित है और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती है, साधारण सुख में संतोष ढूंढती है, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोना और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ना। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्टे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Périgord, Rolande Moreau, Irving Kessler और मोरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Astrid Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Pengouin, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Aussard production, UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmwerk Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर।
पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फिल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडाइन की मौत हो जाती है जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफे ड्रेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच में से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है।
गुइल्यूमस लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Perron, Roland Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ क्लाउडी और सार्ड production, UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France.
प्रो निको फिल्मेयर सिच, जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रॉक्स डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रो निको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी माँ अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinon, Arts du Perron, Roland Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau.
बेर्सोन। छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है। फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Orchard production, UCG Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच फिल्म स्टूडियो चुंग नहर फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmwerk Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफिस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फिल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फिल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फिल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा। यह फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फिल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं।
जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडाइन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफे डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित है और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती है, साधारण सुख में संतोष ढूंढती है, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie Poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Arts du Périgord, Rolande Moreau, Erwin Kessler और मोरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Astrid Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Pengouin, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Aussard production, UCG Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmbereich Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ।
पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कंडक्टर पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सनी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच में से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है।
गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Perron, Roland Moreau, Erwan Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्राइडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Aussard production, UCG Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फ़िल्म स्टू चुंग नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France.
प्रोनिको फिल्मेयर सिच, जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रॉक्स डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी माँ अरमांडाइन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Perron, Roland Moreau, Irvine Kessler और मॉरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा Guillaume Loret, Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Roland Moreau.
बेर्सोन। छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है। इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ क्लाउडी Orchard production UCG Victoire production Tapioca films France three cinema MMC स्वतंत्र सोफिया सोफनिज पाँच फिल्म स्टू चुंग नहर फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France प्रोनिको फिल्मेयर सिच जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं।
जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो सनकी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित है और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती है, साधारण सुख में संतोष ढूंढती है, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोना और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ना। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie poulain के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है। गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव से जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Maurice, Claude Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts de Peyregoune, Roland Moreau, Erwin Kessler और मोरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा Guillaume Loret, Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Astrid Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts de Penguern, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Ossard production, UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टू चुंग, नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France, Pronico Filmbereich Germany. Release करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफिस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फिल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फिल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फिल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने दस मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फिल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी मां अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन, उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्टे में कैफे ड्रेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो शक्ति के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच में से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको amélie movie के बारे में बताती हूँ। amélie जिसे ले बेवुले बेफुलेक्स डेस्टिन डी amélie पोलेन के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंच उच्चारण एल फेबाइकल डेस्ट डेमिल पुला। अंग्रेजी the Fabulous Destiny of Amelie Poulain Jean Pierre Jeunet द्वारा निर्देशित 2001 की रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म है।
गुइल्यूम लारेट के साथ जीतन द्वारा लिखित यह फ़िल्म मोंटमार्ट्रे में स्थापित समकालीन पेरिस के जीवन का एक सनकी चित्रण है। यह Audrey Tautou द्वारा निभाई गई एक शामिल वेट्रेस की कहानी बताती है, जो अपने लगाव में जूझते हुए अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का फैसला करती है। फ़िल्म में सहायक भूमिका के कलाकारों की टुकड़ी भी शामिल है, जिसमें शामिल हैं Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Malin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Claudette Mollet, Isabelle Neti, Dominique Pinin, Arts du Périgord, Rolande Moreau, Irvine Kessler और मौरिस बेनिचो। निर्देशक जीन पियर जेनेटा। पटकथा की है गिलोम लोरेट। कहानी द्वारा गिलोम लोरेट, जीन पियर जेनेटा द्वारा निर्मित जीन मार्क्स डेचेम्स, क्लाउडी ओसार्ड अभिनीत Audrey Tautou, Mathieu Kassovitz, Rufus, Lorella Cravotta, Serge Merlin, Jamel Debbouze, Claire Mauriac, Castide Mollet, Isabelle Neti, Dominique Nipo, Arts du Pengouin, Rolande Moreau. छायांकन ब्रून डे बोनेल द्वारा संपादित है फ्रांस्वा इडो। संगीत दिया है यान टियरसेन। उत्पादन कंपनियाँ Claude Aussard production, UCG, Victoire production, Tapioca films, France three cinema, MMC स्वतंत्र, सोफिया सोफनिज पाँच, फिल्म स्टूडियो चुंग, नहर, फ्रांस थ्री सिनेमा द्वारा वितरित UCG France distribution France.
प्रोनिको फिल्मेयर सिच, जर्मनी। रिलीज़ करने की तारीख 25 अप्रैल 2001 फ्रांस, 16 अगस्त 2001 जर्मनी। कार्यकारी समय 123 मिनट। देशों फ्रांस और जर्मनी। भाषा फ्रेंच। बजट दस मिलियन। बॉक्स ऑफ़िस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन। फ़िल्म को यूसीजी फ्रांस डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा 25 अप्रैल 2001 को फ्रांस में और 16 अगस्त 2001 को प्रोनिको फिल्मेलिर द्वारा जर्मनी में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था। टोटो के प्रदर्शन, छायांकन, उत्पादन डिजाइनिंग और लेखन के लिए प्रशंसा के साथ फ़िल्म को आलोचकों की प्रशंसा मिली। amélie ने यूरोपीय फ़िल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार जीता, जिसने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशन सहित चार सेसर पुरस्कार भी जीते। इसने सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा सहित दो ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार जीते और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फ़िल्म सहित पाँच अकादमी पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया। सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा यह फ़िल्म एक व्यावसायिक सफलता थी, जिसने 10 मिलियन के बजट के मुकाबले दुनिया भर में एस एक सौ चौहत्तर पॉइंट टू मिलियन की कमाई की और यह एक फ्रांसीसी फ़िल्म के लिए सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सफलताओं में से एक है। amélie पोलेन का जन्म जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ और उनका पालन पोषण विलक्षण माता पिता द्वारा किया गया, जो गलत तरीके से मानते हैं कि उन्हें हृदय दोष है, उन्हें घर विद्यालय का फैसला करें। अपने अकेलेपन से निपटने के लिए amélie एक सक्रिय कल्पना और एक शरारती व्यक्तित्व विकसित करती हैं। जब amélie छह साल की होती है तो उसकी माँ अरमांडिन की मौत हो जाती है, जब एक आत्मघाती कनाडाई पर्यटक नोट्रे डेम डे पेरिस की छत से कूदता है और उस पर उतरता है। नतीजतन उसके पिता राफेल समाज से अधिक से अधिक वापस ले लेते हैं। amélie अठारह साल की उम्र में घर छोड़ देती है और मोंटमार्ट्रे में कैफ़े डेस टू मोलिन्स में वेट्रेस बन जाती है, जो उस्कनी के संग्रह द्वारा कर्मचारियों और अक्सर किया जाता है। अब अविवाहित हैं और अपनी कल्पना को स्वतंत्र रूप से घूमने देती हैं, साधारण सुख में संतोष ढूंढती हैं, जैसे अनाज की बोरियों में अपना हाथ डुबोने और चम्मच से क्रेम ब्रूली को फोड़ने। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ सतासी को वेल्स की राजकुमारी डायना की मौत की खबर से चौंक गईं। amélie ने एक प्लास्टिक परफ्यूम स्टॉपर गिर गया। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।